हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको लाल मिर्च के कुछ बहुत ही आसान से उपाय बताने जा रहा हूं, जिनको करने से आप अपनी लाइफ में आने वाली बहुत सारी प्रॉब्लम्स को आसानी से दूर कर सकते हैं। जो भी उपाय मैं अपनी वीडियोस के थ्रू बताता हूं, यह ज्योतिष और पुरानी मान्यताओं पर आधारित होते हैं। इन उपायों का कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं है, परंतु ये उपाय ऐसे हैं कि अगर आप भगवान पर पूरी श्रद्धा रखकर इन्हें करते हैं तो आपको इनके लाभ जरूर मिलते हैं। सबसे पहला उपाय है जिसमें आपने चार साबुत लाल मिर्च लेनी है और इनके बीज निकाल लेने हैं। अब एक तांबे का लोटा लेकर उसमें पानी भरना है और जो बीज आपने निकाले हैं उस पानी में मिला लेने हैं। अब इस लोटे को अपने ऊपर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज वारना है और इस पानी को घर के बाहर फेंक देना है। अगर आपको लगता है कि आपके घर में किसी को भी नज़र लगी है या कोई प्रॉब्लम चल रही है तो ये सभी प्रॉब्लम्स जो हैं इस तरह के उपाय करने से दूर हो जाती हैं। और अगर आपके घर के मेंबर के ऊपर भी कोई ऐसी प्रॉब्लम चल रही है तो इस पानी को आप अपने घर के उस मेंबर के ऊपर से भी सात बार एंटी क्लॉकवाइज वार सकते हैं। ऐसा करने से नज़र दोष दूर होता है और जो घर में क्लेश चलता है या प्रॉब्लम्स चलती हैं या समस्याएं होती हैं वो ठीक हो जाती हैं। अगर घर में बरकत नहीं हो रही या पैसा नहीं रुकता तो भी लाल मिर्च का एक आसान सा उपाय आपको लाभ दे सकता है। आप एक साफ कपड़ा लें, कपड़ा किसी भी रंग का हो सकता है और अगर सफ़ेद रंग का हो तो ज़्यादा अच्छा है। अब इस कपड़े में सात लाल मिर्च बांध लें। ध्यान रहे कि यह लाल मिर्च पूरी साबुत होनी चाहिए, यानी इनके ऊपर जो डंडी होती है वो भी साथ में ही हो। अब इस लाल मिर्च वाले कपड़े को उस स्थान पर रखें यहाँ आप अपना पैसा रखते हैं, यानी अपनी पैसा रखने वाली अलमारी या फिर तिजोरी में रख दें। दुकान के गले में भी इसको रखा जा सकता है। ऐसा करने से आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। अगर आपकी हेल्थ सही नहीं रहती और प्रॉब्लम्स डायग्नोस नहीं हो रही हैं तो भी लाल मिर्च के कुछ ऐसे उपाय हैं जिनसे आप इन प्रॉब्लम्स से निजात पा सकते हैं। इसमें एक लाल रंग का कपड़ा लेकर उसमें पांच सूखी हुई लाल मिर्च बांधनी है आपने। अब इसको रात को सोने से पहले अपने पिल्लों के नीचे रख लें और अगले दिन सुबह इन लाल मिर्चों को कपड़े समेत ही पानी में प्रवाह कर दें। आपकी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो हैं वो डिटेक्ट भी हो जाएंगी और आपका स्वास्थ्य भी ठीक होना शुरू हो जाएगा। अगर किसी को नज़र लगी है तो डंडी वाली सात लाल मिर्चें लेकर नज़र उतारी जा सकती है। सात लाल मिर्चों को नज़र दोष से पीड़ित बच्चे या बड़े किसी भी व्यक्ति के ऊपर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज वार कर जला दिया जाता है। आप इनको जलाने के लिए गैस के चूल्हे के ऊपर भी जला सकते हैं।
घर से नेगेटिव एनर्जीज को दूर रखने के लिए भी लाल मिर्च का प्रयोग किया जा सकता है। अपने घर के मेन द्वार पर सात लाल मिर्च के साथ एक नींबू टांगने से नेगेटिव एनर्जीज दूर होती हैं और नज़र दोष से बचाव रहता है। तो दोस्तों, यह कुछ आसान से उपाय थे जो पुरानी मान्यताओं पर आधारित हैं। आप भी इन उपायों को कर कर बेनिफिट्स ले सकते हैं और सबसे बड़ी बात है, यह उपाय बहुत ज़्यादा महंगे नहीं है और इनके ऊपर कोई खर्चा भी नहीं होता। तो उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।